Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी JSA for confined space, job safety analysis for confined space. इसके लिए मैंने आपको एक परमिट का भी बताया था कि परमिट कैसे इशू होता है confined space के लिए, पर इस बार ये बताया जाएगा इसमें कि जॉब सेफ्टी एनालिसिस हम कैसे करते हैं confined space के लिए। कोई भी confined space अगर है तो हम उसमें कैसे पहले देखेंगे कि उसमें कितनी हज़ार्ड है, कितनी रिस्क है और हम उसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। उससे रिलेटेड ये रहता है JSA, जॉब सेफ्टी एनालिसिस। ठीक है, तो JSA मतलब जो भी हम वर्क परमिट देने से पहले जो स्टेप्स लेते हैं कि confined space में किस तरीके से वर्क किया जाएगा, उसको बोलते हैं हम JSA। अब JSA कैसे देंगे confined space के लिए, इसके बारे में हम जानेंगे। ठीक है, अब मान लीजिए किसी भी, किसी को भी JSA करना है वहाँ पे, ठीक है, अब confined space है, वहाँ क्या-क्या ज़रूरी होगा। पहले confined space है, किसी एक बंदे को भेजा जाएगा, सबसे पहले तो उसका फिजिकल टेस्ट हुआ होगा, ठीक है, कि कहीं उसे सांस की प्रॉब्लम तो नहीं है, ये सारी चीज़ें चेक की जाएंगी। Then उसके बाद confined space में आपको क्या-क्या सामान लेके जाना है, किस चीज़ का वो confined space है, किस चीज़ का टैंक है, कंटेनर है या कुछ और है, तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी होंगी। उसके बाद उसका JSA बनाया जाएगा। तो कैसे JSA बनाया जाता है ये मैं आपको बताती हूँ। इस तरीके से हम उसका JSA बनाएंगे कि कितना confined space है, कितना टाइम उस काम को करने में लगेगा, वहाँ ऐसा तो नहीं उस कंटेनर के अंदर कुछ फ्यूम्स हैं जिसकी वजह से वो सांस ना ले पाए, या उसके अंदर हमें वेल्डिंग करनी है और कुछ फ्यूम्स उसमें बाकी है तो ब्लास्ट हो सकता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें हम चेक करेंगे। अगर उस पर्सन को टाइम लगने वाला है उस काम में तो उसे SCBA दिया, दिया जाएगा, सेल्फ कंटेन्ड ब्रीथिंग अपरेटस, ठीक है, ये दिया जाएगा उसको, उसको सांस लेने में जैसे प्रॉब्लम ना हो, उसके जो भी वो वर्क करने जा रहा है उसको पूरी पीपीज प्रोवाइड कराई जाएंगी। ठीक है, उसके head protection, eye protection, body protection, ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी। ठीक है, हार्नेस और लाइफ, लाइफ लाइन जो रहती है हार्नेस, वो उसे दिया जाएगा। ठीक है, और टैंक जो है, जो भी टैंक कंटेनर जिसके अंदर भी वो वर्क करने जा रहा है वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन होना चाहिए, उसके अंदर कोई भी मटेरियल नहीं होना चाहिए जिससे कि अगर वर्क करते दौरान उसको कोई भी चीज़ यूज़ में ले रहा हो तो उसकी वजह से कोई ब्लास्ट ना हो। ठीक है, तो इस तरीके से JSA मेंटेन किया जाता है। ठीक है, सीक्वेंस ऑफ जॉब स्टेप यहाँ लिखे हुए हैं, इस, इस तरीके के चीज़ें हमारे पास होनी चाहिए। हैजार्ड इस तरीके के हो सकते हैं, एक्सप्लोजन हो सकता है। ठीक है, इसको हम क्या, हमने कैसे डिटरमाइन किया, क्योंकि हम जब देखेंगे तभी तो पता लगेगा ना कि किस तरीके का टैंक है, हमें क्या-क्या चीज़ें लगेंगी, ये हमें पता है। चलिए ये भी हमें पता है हमारे पास सारा सामान है, अब वो ये भी तो चेक करना पड़ेगा ना वो कैसी कंडीशन में, वर्किंग कंडीशन में है या नहीं। ठीक है, अब जैसे कि मान लीजिए वो SCBA लेके गया, अब ये तो चेक करना पड़ेगा उसके अंदर गैस है या नहीं, ऑक्सीजन है या नहीं।
ठीक है, तो ऐसी चीज़ें नोटिस की जाती हैं जब हम जॉब सेफ्टी एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं हैजार्ड क्या है उसमें, फिर रिस्क क्या है और उसे कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। कंट्रोल कंट्रोल करने के स्टेप्स जैसे ही आते हैं वैसे ही हम सारी चीज़ें चेकआउट करने लगते हैं, उसके बाद वर्क परमिट इशू किया जाता है। जैसे कि देख रहे हैं confined space में वर्क करना इतना ईजी नहीं है, वो लैडर लेके नीचे जा रहा है तो ऐसी हार्नेस लगी हुई है उससे, देखिए आप। तो क्या करते हैं, वही इक्विपमेंट अंदर लेके जाते हैं जिसका हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो। कोई भी ऐसी एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं लेके जाएंगे, अननेसेसरी चीज़ें नहीं लेके जाते हैं कभी भी। जिस चीज़ की हमें ज़रूरत है केवल वही चीज़ें लेके जाई जाती हैं। तो इस तरीके से confined space रहता है, हम उसमें जब भी वर्क करने जाते हैं तो ये सारी चीज़ें हम चेक करते हैं। और सांस लेने के लिए ऑक्सीजन भी होना चाहिए क्योंकि confined space है, बहुत घुटन हो सकती है उसमें, ठीक है। वहाँ पे लेस एयर रहती है तो हम सांस नहीं ले सकते हैं, इसलिए ये सारी चीज़ें। और फिर उसे एक अटेंडेंट भी चाहिए, जो वर्कर अंदर गया है काम करने, ऊपर एक पर्सन खड़ा रहेगा कि कोई भी अगर ऐसी इमरजेंसी सिचुएशन आती है तो वो चेकआउट कर सके और इमरजेंसी के लिए दूसरे लोगों को कॉल कर सके कि यहाँ ऐसी इमरजेंसी आई है, ठीक है। तो JSA जो है वो इसीलिए बनाया जाता है कि हम किसी भी रिस्क को होने से पहले उसे एनालाइज कर लें। देखिए इस तरह से हम रिस्क कंट्रोल हायरार्की बनाते हैं, जैसे कि एलिमिनेट हज़ार्ड कर सकते हैं हम, जैसे कि जिस भी टैंक के अंदर वो जा रहा है वो किस चीज़ का है, उसकी सफाई करवाना है, ऐसी कोई भी चीज़ फ्यूम्स उसमें ना रह जाए, ठीक है। सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, जैसे कि उसकी क्लीनिंग करवाने के बाद नॉन फ्लेमेबल या टॉक्सिक टॉक्सिक क्लीनर से उसकी सफाई हो जाएगी। उसके बाद क्या होगा, कोई भी ऐसे टॉक्सिक मटेरियल उसके अंदर नहीं रहेंगे। इंजीनियरिंग कंट्रोल में ये है, जो भी वर्क हम कर रहे हैं उसे आइसोलेट हैजार्ड बोल सकते हैं, मतलब जहाँ भी वर्क चल रहा है उसे उस जगह को पता होना चाहिए यहाँ confined space वर्क चल रहा है, उसके पास वर्क परमिट होना चाहिए, जो भी वर्क हो रहा है वो ठीक से हो रहा हो, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल कर सकते हैं हम उसमें, ठीक है। उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में वर्कर जो भी वर्क कर रहा है उसका वे ऑफ वर्किंग कैसा है, उसको ठीक तरीके से उसमें वर्क होना चाहिए, ऐसा ना हो कुछ भी उल्टा सीधा। हर एक काम को करने के दो तरीके होते हैं, एक अच्छा एक बुरा। तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है उसमें यही बताया जाता है कि कोई भी वर्क है उसे तरीके से किया जाए, ठीक है। पीपीईज़ जो है वो बहुत ही हेल्पफुल होती है, कोई भी चीज़ हम कोई भी काम कर रहे हैं तो पीपीईज़ पहनना बहुत ही ज़रूरी है। हर तरीके का वर्क कर रहे हो, इससे क्या होगा कि जो भी आपकी लाइफ सेविंग इक्विपमेंट्स रहते हैं एक तरीके के। अगर हाथ पे कोई केमिकल गिरता है तो ग्लव्स पहने हो तो आपके हाथ को हार्म नहीं होगा। हार्नेस आपने ले रखी है तो हो सकता है इन केस कुछ भी ऐसा हो कि आप नहीं बाहर आ पा रहे हैं तो हार्नेस जो है वो है तो आप उससे बाहर निकल सकते हो उसकी हेल्प से, ठीक है। ब्रीथिंग अपरेटस आपके पास है तो सांस लेने में प्रॉब्लम हुई तो आप उससे ऑक्सीजन ले सकते हैं। तो इस तरीके के पीपीईज जो है वो आपको सेव कर सकते हैं। आई प्रोटेक्शन हुआ, सेफ्टी बूट्स आपने पहन रखे हैं पैरों में, तो क्या है कोई भी भारी सामान आपके पैर पे गिरेगा तो आपके पैर को चोट नहीं आएगी। तो ये सारी चीज़ें उसमें इम्प्लीमेंट करते हैं जब भी पीपीईज वगैरह पहनते हैं, ठीक है। तो ये हिरार्की रहती है रिस्क कंट्रोल करने की, ठीक है। तो सेफ्टी फर्स्ट हमेशा ही है। Confined space में वर्क कर रहे हैं तो जब तक आप वर्क करने जा रहे हैं तो तभी जाएं जब आपको उस चीज़ के बारे में पता हो, वरना उस काम को अवॉइड ही करें। और हमेशा प्रॉपर पीपीईज प्रोडक्ट जो है, प्रोसीजर जो है वो फॉलो करें, ठीक है। करेक्ट पीपीई और प्रोसीजर बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप प्रॉपर प्रोसीजर से ही वो वर्क करते हैं तो वो अच्छे से हो पाएगा। तो JSA आपको यही सब सिखाता है कि किस काम को किस तरीके से किया जाएगा, क्या-क्या सामान उसमें लगेगा, क्या-क्या इक्विपमेंट्स आपको ज़रूरी हैं, आपकी हेल्थ से लेके आपके वर्क से लेके आपके वर्क प्लेस तक पूरी सेफ्टी उसमें मेंटेन रहती है। और अगर आप JSA बना के उस काम को करने जाते हैं, JSA को फॉलो करके, जॉब सेफ्टी एनालिसिस जो पॉइंट्स बनाते हैं उसको फॉलो करके अगर आप जाते हैं तो बहुत हद तक कोई भी एक्सीडेंट होने से रुक सकता है। तो ये आज JSA बताया confined space के लिए। So thank you.